हम किस किस फील्ड में काम कर सकते हैं? हम सिर्फ इस एक पेपर से, हम सिर्फ इस एक पेपर CS वन से हम एक्चुरियल में काम कर सकते हैं, हम डेटा साइंस में काम कर सकते हैं, डेटा साइंस, हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या मशीन लर्निंग में काम कर सकते हैं, या मशीन लर्निंग आपको, या ऑपरेशंस में काम कर सकते हैं, ऑपरेशन रिसर्च। ये सारे टेक्निकल फील्ड हमारे लिए खुल जाते हैं, ये सारे technical field, and you will be so surprise students, हम इन सब में हमारी डिमांड है। इस एक पेपर को ये मत सोचना कि सिर्फ एक्चुअल में ही जॉब है, अरे data science, AI, machine learning, operation research, दबा के वैकेंसीज हैं। तो एक पेपर, लेकिन अब आगे और भी पेपर क्लियर कर लेंगे तो जितने ज्यादा पेपर क्लियर करते जाएंगे आप सिर्फ फिर एक्चुअल ही कर पाएंगे या इंश्योरेंस या फाइनेंस में ही जा पाएंगे। अभी क्योंकि पहला पेपर है तो इतनी सारी ऑप्शंस हैं आपके पास। अभी भी आपको लगता है कि मैं इस फील्ड में जाना चाहिए मुझे, मेरे कोई स्किल्स हैं ऐसे, तो जा सकते हैं आप आराम से। तो ये बड़ी खूबसूरती है। अब आप सारे बच्चे सोचते होंगे सर ये मशीन लर्निंग क्या होती है, डेटा साइंस समझ में आया, डेटा से कुछ काम करना है। ऑपरेशन सर्च के अंदर ऑपरेशंस के काम होते हैं, जैसे कि आज आपका अमेजॉन कुरियर भेजना है तो कुरियर वाला बंदा सबसे पहले कुरियर किसका कलेक्ट करे कि सबसे लास्ट वाला जो है ना ऑफिस के पास हो और डिलीवर कर दे, ऑफिस में छोड़ दे। तो वो जो पूरा पाथ डिजाइन करना सॉफ्टवेयर से कि सबसे पहले किसका कुरियर उठाए, और वेट भी देखना, पाथ भी देखना है, टाइम भी देखना है, वेट भी देखना है कि उसके पास इतना ज्यादा वेट शुरू में ना हो जाए कि वो ट्रेवल करने में दिक्कत आए उसको। तो ऑपरेशंस के भी काम हम करते हैं बेटा, बट द ब्यूटी इन सब फील्ड में दबा के वैकेंसीज हैं। और आप सारे बच्चे, सबसे अच्छी बात है इस पैंडेमिक के बाद कि जितनी भी कंपनीज हैं, पहले सिर्फ वो मैथ्स, स्टैट्स और इकोनॉमिक्स के बच्चों को ज्यादा लेती थी, सेकंड नंबर पे कॉमर्स और बीबीए, लेकिन इस पैंडेमिक के बाद सबको बराबर कर दिया है उसने। आप सब आ सकते हैं जिसने भी पेपर पास किया हुआ है। तो ये बड़ा अच्छा फील्ड है और इसमें हम काम कर सकते हैं, आपको बहुत मजा आएगा पढ़ने में इसको, आपका कुछ भी टाइम खराब नहीं जाएगा। वैसे भी ग्रेजुएशन करने के लिए भेजा घर वालों ने तो। और जो लोग सिक्स सेमेस्टर में हैं, जो भी लोग सिक्स सेमेस्टर में हैं, वो तो ये लिख ही दें अपने रिज्यूमे के अंदर, परसुइंग Actuarialscience. हाँ, क्योंकि जब तक आपकी ग्रेजुएशन होगी तब तक मैं इतना करा दूंगा कि आप इंटरव्यू में बैठने लायक हो जाएंगे, अगर आपको जॉब चाहिए तो। हाँ जी, तो इतना तो मैं लायक बना ही दूंगा तब तक आपको।
तो Actuarialscience बहुत अच्छा कोर्स है, कंपटीशन बहुत कम है और जब से कोरोना आया है इसकी डिमांड बहुत बढ़ गई है क्योंकि लोगों की लाइफ में रिस्क बढ़ गया है और वो सब हम पढ़ाई करेंगे अभी आज। ठीक है, आपका नाम क्या है बेटा? करण। करण, आप क्या करते हो बेटा? बीकॉम ऑनर्स, दिल्ली यूनिवर्सिटी से बेटा? ओके, तो कैसे सोचा आपने कि आपको एक्चुअल ही करना है? अच्छा, हम्म, हाँ, ओके ओके। तो आपके स्कूल में आपको करे काउंसलिंग, कौन सा स्कूल था आपका? Saint Columbus. अच्छा, उत्तराखंड में काउंसलिंग हुई थी Actuarialscience के बारे में बताया था किसी ने, बड़ी अच्छी बात है भाई। ठीक है, तो कोई डाउट मुझसे पूछना है अभी स्टार्ट करने से पहले पूछ सकते हो अभी भी सारे बच्चे। कोई क्वेरी है, कुछ भी है, स्टार्ट करने से पहले पूछ सकते हो मेरे बेटा। यू कैन आस्क एनी। ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकता है, क्वेश्चन को पूछने का तरीका गलत हो सकता है, क्वेश्चन गलत नहीं होगा आपका।
सर
हाँ जी,
कोई से करो या फिर इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना?
अभी मेरा वीडियो डाला है यूट्यूब पे, आज पोस्ट होगा, आप वो वीडियो देखना सारे। ये क्या पूछ रही हैं बाकी बच्चों को बताता हूं। एक्चुअली क्या है, Actuarialscience एक इंटरनेशनल कोर्स है। जैसे सीए का सर्टिफिकेशन होता है, CS का सर्टिफिकेशन होता है, होता है कि नहीं बेटा? तो सर्टिफिकेशन देने वाली बॉडी होती है। ऐसे एक्चुअरीज के पेपर को सर्टिफिकेट्स जो पास करते हो आप, उसको सर्टिफिकेट देने वाली बॉडी है। तो इंडिया के अंदर है institute of actuaries of India, और यूके के अंदर है institute of faculty of actuaries, और यूएसए में सोसाइटी ऑफ एक्चुअरीज। तो ऐसे हर कंट्री की अपनी अपनी सोसाइटी है। तो इंडिया में जो एग्जामिनेशन सेंटर पड़ता है वो इंडिया का पड़ता है और यूके वाली सोसाइटी का पड़ता है। तो मैंने क्या किया है, कल ही वीडियो रिकॉर्ड किया है ये विद फैक्ट्स कि what is the difference between IAI and IFOA। तो आज आप घर जाओगे तो वो वीडियो जरूर देखना कि आईएआई और आईएफओए में क्या फर्क है, विद फैक्ट्स बताया मैंने उसमें। फिर आपको मेरे से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है?
Okay sir, thank you.
हाँ, वो बहुत अच्छा वीडियो डाला है बेटा। आज हम पढ़ाई करते हैं और देखते हैं कि मैथ्स कितना आसान भी हो सकता है। तो मैंने सबके नाम सेव कर लिए अपने पास, ठीक है। आप में इसमें से कुछ भी पूछना है, हम अभी भी इन तीनों फील्ड में जा सकते हैं। ये सारे फील्ड हमारे लिए ओपन रहते हैं, ये बात मन में डाल लेना। ये आप पहला पेपर पढ़ रहे हो, एक्चुअरीज का नाम मैंने हनुमान जी रखा हुआ है। हनुमान जी क्यों हनुमान जी रखा है? क्योंकि उनके इतनी सारी शक्तियां हैं, उनको हर शक्ति के बारे में बस याद दिलाना होता है, भाई आप ये भी कर सकते हो, भाई आप ये भी कर सकते हो। तो जो एक्चुअरीज में घुस जाता है वो एक्सप्लोर कर सकता है, किसी भी फील्ड में फिट बैठ सकता है वो। ये आपको रियलाइज हो जाएगा एक चैप्टर खत्म होते ही, ये रियलाइज हो जाएगा आपको।
ठीक। और मेरे बेटा प्लीज, आपने सारी जिंदगी हो गई, किसी की ग्रेजुएशन भी खत्म होने वाली है, आप लोगों ने हमेशा क्या किया है मैं बता देता हूं क्या किया है। हमेशा अपनी क्लासेस को सफर कराया है, चाहे कॉलेज की वजह से, चाहे बर्थडे की वजह से, किसी शादी फंक्शन की वजह से, मैं छुट्टी पे जा रहा हूं उसकी वजह से। हमेशा आप लोगों ने क्या किया है, करियर को एक बैकसीट दी है। लेकिन those who are in fourth semester और सिक्स सेमेस्टर, उनसे तो मेरी सख्त गुजारिश है, प्लीज मुझे अपना ये एक डेढ़ साल दे दो, और अगर आपका करियर नहीं बना तो गारंटी मेरी है भाई, गारंटी पूरी मेरी है। लेकिन पर मुझे क्या चाहिए, मुझे सिर्फ हफ्ते के दो दिन चाहिए बेटा, सिर्फ सैटरडे एंड संडे। दो दिन का मतलब वो दो दिन जो पढ़ाया जाए सेम डे ही करना है। अगर आपने उसको टाल दिया तो ऐसा बोरा इकट्ठा हो जाएगा आपके पास, आपसे संभलेगी नहीं बातें। तो जितना कराया जाए बस उतना करना है मेरे बेटा, बस, ठीक। ये अगर तुमने असूल बना लिया तो तुम्हें कोई नहीं रोक सकता जीतने से। ये लाइफ का सक्सेस मंत्र है बेटा। जैसे आप यहां से क्लास करोगे, ऑनलाइन की फैसिलिटी आने के बाद तो फायदा क्या हो गया सुनो पहले। पहले तो क्या होता था, ऑफलाइन कोचिंग होती थी, अब ऑफलाइन कोचिंग हो गई, अब बच्चे को कुछ पूछना है, याद करना है, रिवाइज करना है, वीडियो तो मिलते नहीं थे। अब आपको कितना फायदा है देखो, आप ऑफलाइन क्लास कर सकते हो, आज मन नहीं आने का घर से ही करनी क्लास, ऑनलाइन कर सकते हो। अच्छा मुझे वीडियो को दो बार देखना है, वीडियो रिकॉर्डिंग देख सकते हो। अच्छा मुझे नोट्स लिखने का मन नहीं कर रहा, पीडीएफ आ जाएगी आपके पास। अरे इतनी सारी सुविधाएं होने के बाद भी अगर हम नहीं कर पा रहे तो शायद कहीं कमी हमारे अंदर भी होगी बेटा। ये बात मानते हो कि नहीं?
Yes sir.
हाँ, इतनी सुविधा होने के बाद तो बच्चे को उड़ना ही चाहिए बेटा, क्योंकि अब इससे ज्यादा फैसिलिटीज क्या आएंगी। और वीडियो भी आ गया, ऑनलाइन फैसिलिटी भी आ गई, ऑफलाइन भी आ गई, तो पर बस एक असूल बना लो मेरे बच्चे, जो जिस दिन पढ़ाया जाए उसी दिन ही पढ़ना है मेरे बेटा, बस। इससे एक्स्ट्रा मुझे एक एफर्ट नहीं चाहिए आपका। और सैटरडे संडे चाहिए, पांच दिन अपने दोस्तों के साथ घूमो, कॉलेज जाओ, कॉलेज की पढ़ाई करो, शादी फंक्शन पार्टी सब करो, पर दो दिन मुझे दे दो अपने करियर के लिए, क्योंकि बेटा करियर के लिए भी तो टाइम लगाना पड़ेगा ना। कल मेरे पास एक स्टूडेंट आया तो मैं हैरानी हो जाएगी, सुनाता हूं स्टोरी कल की लाइव, मेरे पास ऐसी डेली स्टोरी आती है, इतना लाखों बच्चा पढ़ा चुका हूं। हंसराज कॉलेज से मैथ्स ऑनर्स कंप्लीट किया उसने इस पैंडेमिक के दौर में, कर लिया जी। मेरे पास पहले फोन आया था, सर मैं फादर ने गुस्से में किसी का मर्डर कर दिया, जेल हो गई बीस साल की, मदर आंगनवाड़ी में काम करती हैं, लड़का ब्रिलियंट था, डिप्रेशन में आ गया, कह रहा सर मैं सुसाइड कर लूंगा ऐसे वैसे, मैं तो ऐसा मत कर, तू आ जा मेरे पास। कल आया, देखा, बात की, यार क्या इंटेलिजेंट लेवल है बंदे का, सब कुछ है, लेकिन कोई गाइड करने वाला ही नहीं है उसको, उसके पास कोई डायरेक्शन ही नहीं है।
वो करना चाहता है, इतनी मुसीबतों में रहता है, कहां से आया? एमपी से। मैंने बोला तू आ जा। भाई साहब उसके पैसे भी नहीं थे आने के, वो ट्रेन में बैठ के आ गया, बोले टीटी पकड़ेगा देखी जाएगी। बोले इससे ज्यादा बस क्या होगा जिंदगी में चल रहा है उसकी। आ गया वो यहाँ पर, चला आ गया, कोई बात नहीं, चल तो मेरे रोहिणी सेंटर जाके सो जा आराम से, वहीं पे रह अपना, पैसे चाहिए मैं दूंगा तेरे को, पर जो मैं कहूंगा वो करना पड़ेगा, तो सक्सेसफुल हो जाएगा। अब वो लड़का मैथ्स ऑनर्स हंसराज कॉलेज से किया दिल्ली यूनिवर्सिटी से, तो यार वो एवरेज बच्चा तो नहीं होगा, और हम तो एवरेज को सक्सेसफुल करते हैं यार, वो कम से कम अच्छा बच्चा होगा जिसको सही गाइडेंस नहीं मिली होगी। देखो आज वो कहां बैठा है, आप सोचो इस बात को। अगर सही गाइडेंस मिल जाए बेटा और सही समय पे मिल जाए, उसकी रिस्पेक्ट करो बेटा, तभी अच्छा करियर बनेगा आपका। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज की क्लास में पहला टॉपिक है, मैं आपको कुछ इंटीग्रेशन के शॉर्टकट सिखा रहा हूं। आप अपनी सुंदर सी नोटबुक बनाइएगा, दो तीन कलर के पेन रखिएगा, क्योंकि मैं चीजें मैं चीजें आपको हाईलाइट करूंगा और वो नोट्स आपके इंटरव्यू तक आपके काम आएंगे और अगले पेपर में भी काम आएंगे। तो आज तो कोई बात नहीं, आज मैनेज करो, पर अगली क्लास से अच्छी सी नोटबुक बनाना अपने लिए, ठीक है। और वो किसी से देनी नहीं है, पता चले पेपर पास हो गया किसी को बांट दो, क्योंकि जब इंटरव्यू के लिए तैयारी करके जाओगे तो कहां से तैयारी करोगे। सबसे पहले इंटीग्रेशन के शॉर्टकट सीखेंगे आज हम। आप सबने बाई पार्ट सीखा होगा, अरे बाई पार्ट्स किया था ट्वेल्थ में, तो तो आपने एक फॉर्मूला याद किया होगा, राइट। फॉर्मूला क्या होगा, जैसे कि मिनिमम टू मैक्सिमम जो भी लिमिट है आपकी, मान लो आपका फंक्शन ये है, इसका इंटीग्रेशन करना है, तो आप फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन ऐसे करके याद करते हैं कि नहीं, कि किसको फर्स्ट लेंगे किसको सेकंड लेंगे। ऐसा करने की जरूरत नहीं है बेटा, बहुत आसान तरीके से आप इस इंटीग्रेशन को कर सकते हैं। जो बच्चे भूल चुके हैं उनके लिए ये बात मैं और शॉर्टकट बताता जाऊंगा, मतलब मैं शॉर्टकट, ये बात मेरी याद रखना, तुम ओरली आंसर बताने लग जाओगे, जिसके लिए तुम एक एक पेज भरते थे ना, वो आंसर तुम ऐसे बोलोगे ये आंसर आएगा सर, ये बोलोगे आप लोग, ये मेरी आज बात याद रखना आप। तो इसमें से एक फंक्शन को एफ ऑफ एक्स ले लो जो डिफरेंशिएट होके खत्म हो जाए, जो डिफरेंशिएट होके क्या हो जाए, तो जैसे कि मान लो मैंने एफ ऑफ एक्स ले लिया एक्स स्क्वायर, तो इसको एक बार डिफरेंशिएट करो तो क्या आएगा, फिर करोगे तो फिर राइट। और दूसरा फंक्शन ले लो जी ऑफ एक्स जो इंटीग्रेट होता ही जाएगा, तो e to the power x को इंटीग्रेट करोगे तो क्या ऐसे इंटीग्रेट होता ही जाएगा बेटा वो?
अरे बताओ। हम्म बस हो गया काम अपना। लो आप इसको इससे मल्टीप्लाई करो, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, इसको इससे मल्टीप्लाई करो और बीच में साइन लगा दो, प्लस माइनस प्लस माइनस, ऐसे। आंसर आ गया भाई, लिखो आंसर करो, बताओ। X square e to the power x, हाँ जी, माइनस प्लस, अरे हो गया। लिमिट क्या है आपकी? मिनिमम टू। क्या ट्वेल्थ में ऐसे किसी ने बताया था इतना आसान तरीके से? इजी है ना बहुत। एक फंक्शन को एफ ऑफ एक्स ले लो जो डिफरेंशिएट होता ही जाए और खत्म हो जाए, और दूसरे फंक्शन को जो इंटीग्रेट होता ही जाए लाइफ आगे तक, फिर दोनों को ऐसे मल्टीप्लाई कर दो and you will get the answer. Correct है बेटा? करें स्टार्ट। नेक्स्ट देखिए प्लीज, लिख लिया सबने? साथ साथ लिखो, जैसे आप ऑफलाइन क्लास में बैठे हो वैसे ही करो बेटा सब कुछ। अब मैं इंटीग्रेशन के और शॉर्टकट सिखा रहा हूं आपको। तो सबसे पहला शॉर्टकट हम सीखेंगे गामा इंटीग्रल। मैं हर बात का मतलब बताऊंगा। पहले बताओ लाइफ में पहले प्रॉब्लम्स आए थे कि फॉर्मूले आए थे? अरे ऑनलाइन वालों बोलने की रखी है प्रॉब्लम, ऑफ कोर्स बेटा। ऑनलाइन वालों ऐसे बैठो बिल्कुल रिलैक्स होके बात करो खूब सारी। गामा इंटीग्रल देखो क्या प्रॉब्लम हमारे पास आएगी, देखो ध्यान से बोर्ड पे। सबसे पहले इंटीग्रेशन। सर हम इंटीग्रेशन करते क्यों हैं? आपको बचपन से बताया गया होगा टीचर ने, कुछ ऐड करना हो तो हम इंटीग्रेट करते हैं, कुछ ऐड करना हो तो हम क्या करते हैं? तो बोले सर ऐड करने के लिए तो समेशन भी होता है। अरे बोलो, तो जब समेशन होता है तो इंटीग्रेशन क्यों? मैं बेटा समेशन उन चीजों को ऐड करता है जो ऐसे इंटीग्रल वैल्यूज होती हैं। जो कैसी वैल्यूज होती हैं? हाँ, लेकिन सुनो ध्यान से, अब सारे बच्चे ध्यान से सुनना। सारे बच्चे शॉपिंग के लिए गए। अब शॉपिंग के लिए गए तो मैंने कहा भाई तुम्हारा सबका बजट है जीरो से दस हजार रुपए, इससे ज्यादा खर्चा नहीं करके आना। तो अब बचाओ जो बिल अमाउंट है, जो आपकी शॉपिंग का बिल अमाउंट है, क्या वो ऐसा इंटीग्रल वैल्यू आएगी या कुछ भी आ सकता है? दो हजार पांच सौ सत्तर रुपए दस पैसे भी तो आ सकता है। तो जब इंटीग्रल वैल्यू नहीं आती है, जिस चीज को आप नंबर में पॉइंट्स पे नहीं बता पाते हैं, उसको ऐड करने के लिए क्या करना पड़ता है?
इंटीग्रेशन।
दोबारा सुनो, एक और उदाहरण, एक में बात समझ में नहीं आई होगी, दोबारा। मेरी क्लास का इंतजार कर रहे थे? अरे बोलो, दस बजे शुरू होनी थी क्लास, तो मैडम ने बोला था दस से लेके बारह बजे तक की क्लास है भाई तुम्हारी, तो, तो तुम दस बजे आ गए पर क्लास स्टार्ट नहीं हुई। क्या तुम्हें पता है कि एग्जैक्ट किस टाइम पे क्लास स्टार्ट होगी? हो सकता है दस बज के दस मिनट पे हो और पंद्रह सेकंड पे हो। अरे बोलो, तो क्या ये टाइम फिक्स्ड है? एकदम टेन पे स्टार्ट होगी क्या क्लास? नहीं ना। हाँ, तो जब आप ऐसे किन्हीं चीजों को एग्जैक्टली एक इंटीग्रल वैल्यू में नहीं बता पाते और उनको ऐड करना होता है तो हम इंटीग्रेट करते हैं। क्या करते हैं हम लोग? इंटीग्रेट।
इंटीग्रेशन।
हाँ
और सर मुझे एक बात,
हाँ जी,
सर एक्चुअली मैंने ना अभी क्लास ज्वाइन करी है, मैंने बहुत मिस कर दिया था। नहीं नहीं, ज़्यादा मिस नहीं।
कोई कुछ नहीं मिस किया, आ जा तू अभी, टेंशन मत ले, कोई नहीं, वो दिखा दूंगा मैं।
बैक।
टेंशन शालिनी, टेंशन मत ले बेटा।
सर शांति।
अच्छा शालवी, टेंशन मत ले। मैं क्या बता रहा हूं शालवी, दोबारा सुन बेटा। मैं एक एक कंसेप्ट क्लियर करके चलूंगा बिल्कुल, ताकि किसी जूनियर ने बारहवीं दसवीं के बच्चे ने पूछ लिया तो तुमसे पूछा है, एक्चुअरीज के बच्चे हो तुम। दोबारा, हम इंटीग्रेशन क्यों करते हैं बेटा? क्योंकि हमें ऐड करना होता है। तो पहला डिफरेंस, समेशन क्यों नहीं लिया सर आपने? समेशन उन चीजों को लेते हैं जैसे कि आप सबके मार्क्स, किसी के ट्वेल्थ मैथ्स में मार्क्स होंगे नाइंटी, किसी के नाइंटी फाइव, किसी के नाइंटी एट, किसी के हंड्रेड, किसी के एटी। क्या इन सब मार्क्स को ऐड कर सकते हो आप? यस और नॉट? लेकिन अब मैंने बोला सबकी एज ऐड करो। अब एज बीस साल दो महीने पांच दिन सात घंटे दस मिनट पंद्रह सेकंड, अरे जिस दिन पैदा हुए उस हिसाब से लेंगे ना। तो ऐसे एज को ऐड करने के लिए एज तो एक फिक्स्ड नंबर नहीं आता है बेटा, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा बताओ? हाँ, ये थे उदाहरण उस बच्चे के लिए लेमन, लेकिन हम तो एक्चुअरीज हैं, हमारा काम है रिस्क कैलकुलेट करना कि फ्यूचर में लॉस हो सकता है। तो कोई भी लॉस जब भी गाड़ी ठुकेगी तो जो नुकसान होगा वो क्या अमाउंट हो सकता है? कोई भी अमाउंट बोलो जरा। ना, अ, मतलब अच्छा रिश्तेदार है तुम्हारा वो, नाइन थाउजेंड ही आएगा एग्जैक्ट। किसने कहा नाइन थाउजेंड ही आएगा? अरे नौ हजार दो सौ पचहत्तर रुपए भी तो आ सकता है। <laughs> लेकिन अगर मैं तुमसे पूछूं तुमने साल में कितनी बार एक्सीडेंट किया, अब बताओ, Zero one two three four five. क्या अब इंटीग्रल वैल्यू होगी ना? क्या तुम 5.2 टाइम्स एक्सीडेंट कर सकते हो? या तो तुम एक्सीडेंट करोगे या नहीं करोगे? Zero one two three four five, ये नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स हैं। लेकिन जब एक्सीडेंट होता है तो नुकसान होता है ना कुछ, तो वो नुकसान का अमाउंट क्या जरूरी है फिक्स्ड आएगा? वो किसमें आ सकता है? कुछ भी आ सकता है ना, एनी अमाउंट। अरे बोलो बच्चों। तो ऐसे अमाउंट्स को जो कुछ भी आ सकते हैं, जैसे मेरी क्लास में बच्चा आना है, वो किसी भी टाइम आ सकता है, एनी टाइम। प्राच सुनो दिव्या, तुम फुटबॉल का मैच देख रही हो, अब फुटबॉल के मैच में गोल होंगे, कितने गोल हो सकते हैं मिनिमम? दिव्या, zero one two three four five, इनको ऐड करने के लिए समेशन लगाना पड़ेगा, लेकिन वो गोल किस समय पे होगा ये पता है? किसी भी टाइम पे गोल हो सकता है कि नहीं हो सकता? तो ऐसी चीजों को ऐड करने के लिए क्या करते हैं बेटा? इंटीग्रेट करते। अच्छा, अब आते हैं हम अपने काम पे। धीरे धीरे नॉलेज बढ़ेगी, एक दिन में सब कुछ समझ में नहीं आएगा, आराम आराम से। अब रेंज है जीरो से इंफिनिटी। मैं रेंज क्या ले रहा हूं देखो यहां पर, बोला सर आपने जीरो से इंफिनिटी रेंज क्यों ली? क्योंकि हम एक्चुअरीज कैलकुलेट करते हैं लॉस, और लॉस नुकसान, ये वो वाला लॉस नहीं जो सीए वाला लॉस होता है, प्रॉफिट लॉस, ना ना, वो तो आपने खर्चा करा, आपने क्या कमाया और क्या खर्चा किया उसको कंपाइल करता है वो तो। और हम एक्चुअरीज हैं जो फोरकास्टिंग करते हैं फ्यूचर की, तो फ्यूचर में क्या लॉस हो सकता है, कौन सा लॉस? आपकी हेल्थ खराब हो सकती है तो बैंक पैसे लगेंगे, आपकी गाड़ी ठुक सकती है तो नुकसान होगा पैसे। तो we calculate loss in terms of money, in terms of what? तो जो, जो भी लॉस होगा क्या वो नेगेटिव में हो सकता है मेरी बेटिया? अरे माता रानी फिर समझा तो रहा हूं मेरी बेटिया, ये सीए की स्टेटमेंट नहीं है जो प्रॉफिट लॉस आ गया नेगेटिव और पॉजिटिव। हम फ्यूचर में प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि अगर मान लो एक्सीडेंट हुआ तो कितने रुपए का नुकसान होगा, क्या वो नुकसान माइनस दस हजार होगा? मतलब लाइट टूटी हुई थी अपने आप चिपक जाएगी कहीं से आके उड़ के हवा में। अरे या तो लॉस होगा नहीं, या होगा तो कुछ अमाउंट का होगा, जीरो से इंफिनिटी। चलो लॉस छोड़ो, <laughs> इंतजार की बात करते हैं। मैं ना, अ, प्रीतिंदर कौर का इंतजार कर रहा था, तो बताओ या तो हो सकता है दस बजे आना था प्रीतिंदर कौर को, या तो वो दस बजे आएगी तो मैंने इंतजार नहीं किया, या दस बजे के बाद आएगी। तो जो भी इंतजार का टाइम है क्या वो नेगेटिव हो सकता है? नहीं हो सकता। तो जो भी इंतजार किया वो जीरो से इन्फिनिटी में ही आएगा कि नहीं आएगा?
हाँ तो मेरे बेटा हम इंटीग्रेट कर रहे थे उन सब चीजों को जिनको हम इंटीग्रल वैल्यू में नहीं लिखते। और जीरो से इन्फिनिटी क्यों? क्योंकि हम एक्चुअरीज हैं, हम फ्यूचर में होने वाले लॉसेस को प्रेडिक्ट करते हैं। फ्यूचर में होने वाले, बाढ़ आ सकती है, सुनामी आ सकता है, अर्थक्वेक आ सकता है, तो उससे जो लॉसेस होंगे उनको पहले से ही क्या करते हैं बेटा, प्रेडिक्ट करते हैं। और उसकी रेंज किसके बीच में होती है? जीरो से। हाँ, मैं भगाऊंगा नहीं, मुझे आपका बेस जमाना है अच्छा सा। दोबारा, अब मैंने एक्स को लॉस बोला है, अब ऐसा भी तो हो सकता है प्रीतेंद्र, तुम कितनी बार गाड़ी ठोकोगे साल में? हो सकता है कि एक भी बार ना ठोको, दो बार, तीन बार, चार बार, ऐसा होता है कि नहीं? So number of losses, number of losses, ऐसा होता है कि नहीं होता बेटा? अर्थक्वेक आया, एक ही लॉस थोड़ी होगा, एक से ज्यादा हो सकते हैं कि नहीं? तो अब हम बात कर रहे हैं मेरे बिटिया नंबर ऑफ लॉसेस, तो अल्फा माइनस वन, ये अल्फा जो है, ये अल्फा नंबर ऑफ लॉसेस की बात कर रहा है, और वो किससे बड़े होते हैं हमेशा? हम्म, तो एक्स की पावर है ना, एक्स लॉस है, और कितने लॉस आए? दो आए, तीन आए, चार आए। Are you getting my point? हम्म, अब लॉस का फंक्शन ई की पावर माइनस एक्स, ये लॉस का फंक्शन है। बोला सर यही फंक्शन क्यों है लॉस का? इसको मैंने क्या बोला है दिव्या, इसको क्या बोला है मैंने? एक ऐसा फंक्शन जो क्या कैलकुलेट करेगा आपके लिए? लॉस। सर ये ई की पावर माइनस एक्स क्यों नहीं लिया आपने? एक्स स्क्वायर ले लेते, वन बाय एक्स ले लेते, लॉग एक्स ले लेते, कुछ और ले लेते आप। हाँ बेटा रानू गुप्ता जी,
Yes
मैं पूछ रहा हूं उसका जवाब दो। देखो मेरे बेटा, ये फंक्शन है, ये जीरो है यहां पर, और ये एक्स लॉस है। लॉस की रेंज क्या है? जीरो से कहां तक है बेटा? अब इधर देखना मेरी बेटी आप बोर्ड पे जरा, ये ग्राफ है आपका ई की पावर माइनस एक्स का ग्राफ। ये ग्राफ क्या कहता है मेरी बिटिया? यहां पर मान लेते हैं नंबर ऑफ लॉसेज है, यहां लॉस का साइज है। मैं दिमाग में बातें फिट करता हूं। एक बात बताओ, दिल्ली के अंदर कार एक्सीडेंट होते हैं तो सबसे ज्यादा नुकसान दस हजार रुपए तक का होगा ना गाड़ियों में, सभी गाड़ियों में। तो दस हजार रुपए का नुकसान ज्यादा गाड़ियों में होगा कि नहीं होगा? पांच सौ गाड़ियों में, राइट और रॉन्ग? और पंद्रह हजार का नुकसान उससे कम में होगा ना?
yes sir.
ऐसे ही एक लाख का नुकसान
बहुत ही कम है।
और कम, और मेरी बिटिया एक करोड़ का नुकसान।
क्या ये लॉस का यही रेंज होती है कि large amount of loss in less quantity? अरे है ना, ऐसा ही फंक्शन होगा लॉस का, और लॉस नेगेटिव हो सकता है कभी। तो ये ये ग्राफ एक्स एक्सिस के ऊपर है कि नीचे? ये ग्राफ कभी भी पूरे CS वन पेपर में नीचे नहीं आएगा एक्स एक्सिस के। अगर नीचे आ गया तो मैंने गलत पढ़ा दिया तुम्हें, क्योंकि लॉस कभी नेगेटिव नहीं हो सकता मेरी बिटिया। क्या समझ में आया कि नहीं आया, पहले बताओ इतना सारे बच्चे।
और यस सर। सर ये जो आपने ग्राफ बनाया है ई पावर माइनस एक्स का, ये एस मतलब डाउनवर्ड स्लोपिंग
हाँ भाई, ये तो देखो मैं ग्यारहवीं बारहवीं नहीं पढ़ाऊंगा, हमें पढ़े लिखे बच्चे चाहिए होंगे। <laughs> तो इसके लिए मेरा वीडियो मैं दूंगा आपको। कभी भी मैथमेटिक्स का कोई कॉन्सेप्ट आपको लगता है कि वीक है तो उसके लिए फंक्शंस का वीडियो मिलेगा आपको कि फंक्शंस को कैसे पढ़ा जाता है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन कैसा होता है, लॉगरिथमिक फंक्शन कैसा होता है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कैसा होता है, वो सब बनाने सिखाए जाते हैं। ये अतिरिक्त ज्ञान है, कुछ भी ऐसा चाहिएगा हमें बताना है, हम वीडियो अपलोड कर देंगे आपके लिए।
ठीक है।
अभी फिलहाल इसको, हाँ बेटा यहां से ये सबसे हम स्टार्टिंग है, इससे पीछे नहीं जा सकता बेटा मैं, फिर तो कोर्स ही खत्म नहीं होगा।
ठीक है ठीक है।
हाँ ये इतना तो याद करना पड़ेगा, ऐसा होता है बस फिलहाल थोड़ी देर के लिए। ओके, क्या लॉस फंक्शन समझ में आ गया आप सबको? अच्छा सर ये तो बताओ, ये सब बता क्यों रहे हो? मैं मिटा दूं इसको, रहने दूं? रहने देता हूं। आओ इधर बोर्ड पे, ये इंटीग्रेशन है, रेंज जीरो से इन्फिनिटी है। इस तरह के एक्सप्रेशन को क्या बोलते हैं? Gamma integral. अब इसका आंसर बताना है। तो रितिका, अल्फा माइनस वन से एक नंबर बड़ा क्या है? अल्फा माइनस वन से एक नंबर बड़ा, gamma alpha is the answer. कोई इंटीग्रेशन ही नहीं किया हमने, तो सीधा आंसर आ गया बेटा। ठीक, दोबारा देखो, अब अब प्रैक्टिस करते हैं। प्रैक्टिस एग्जाम्पल वन, बोर्ड पे मेरे साथ, जीरो से इन्फिनिटी एक्स की पावर सिक्स, क्या इस फंक्शन की शक्ल गामा इंटीग्रल से मिलती है? यस। तो छह से एक नंबर बढ़ा तो gamma seven is the answer. कोई इंटीग्रेशन नहीं चाहिए मुझे। अभी कैसे गामा सेवन क्या होता है बताऊंगा, पेशेंस रखनी पड़ेगी थोड़ी सी। क्या इस एक्सप्रेशन की शक्ल भी गामा इंटीग्रल से मिलती है? एक्स की पावर क्या है? वन से बड़ा नंबर। यस। ऑफलाइन वालों तुम भी बोलो, तुम्हारे पूरा हक है।
एग्जाम्पल थ्री, जीरो से इन्फिनिटी एक्स की पावर हाफ ई की power minus x d x. मैं कहा होली आ रही, थोड़ा माहौल रंगीन बनाया जाए, कलर इस्तेमाल किए जाए। हाफ से बड़ा नंबर रानू, यस बेटा, gamma three by two is the answer. Yes
सिक्स को हम ब्रेक करेंगे तो फाइव माइनस वन हुआ, तो फाइव प्लस वन सिक्स भी होता।
नहीं बेटा, सेवन माइनस वन होगा ना ये, <laughs> तभी सेवन लिख रहा हूं बेटा। तो जैसे मैं सिखा रहा हूं उसको सीखो कि सिक्स से एक नंबर बड़ा, मैंने यहां भी क्या बोला, अल्फा माइनस वन से एक नंबर बड़ा, सिक्स से एक नंबर बड़ा, वन से एक नंबर बड़ा, हाफ से एक नंबर बड़ा, तो जो पकड़ा रहा हूं उसको पकड़ लो बस। Okay correct, very good everyone. अभी सब पता चलेगा आपको, प्लीज बोर्ड पे देखो सिर्फ। रानू बेटा इधर देखो, बताओ आंसर, क्या ये गामा इंटीग्रल है? है बेटा, तेरे को दिख नहीं रहा, मिस्टर इंडिया बना हुआ है फिलहाल, वो वो मिस्टर इंडिया बना हुआ है, पावर जीरो कर देना। <laughs> तो जीरो से बड़ा नंबर, तो आंसर गामा वन हो गया ना। आ गया समझ में ये बात यहां तक की कि नहीं आई, बताओ बच्चों। थ्री बाय टू से एक नंबर बड़ा, वेरी गुड, तो गामा फाइव बाय टू लिखूंगा ना, तो आप गामा फाइव बाय टू बोलना आगे से, ठीक है। उतारो पहले। शानवी शर्मा जी आ गया समझ में? गुड। मैं बेटा ये तरीका है मेरा नाम याद करने का ना, धीरे धीरे नाम याद हो जाए मेरे सबके बस। बेटा म्यूट कर लो प्लीज, रानू गुप्ता जी म्यूट कर लो बेटा, आवाज आ रही है सायरन की।
चलें आगे। हम्म लिख लो। हाँ मैं नहीं मिटा नहीं रहा, मिटाऊंगा क्यों यार, ये तो सेव हो जाएगा। तो ये ओरिजिनल फॉर्म नहीं है गामा इंटीग्रल की, अभी ओरिजिनल फॉर्म आएगी अभी आपके सामने। तो गामा इंटीग्रल क्या कैलकुलेट करता है मेरे बच्चों एक्चुअरीज वर्ल्ड में? लॉसेज, फ्यूचर में होने वाले लॉसेज। कैसे लॉसेज? मनी रिलेटेड, जैसे कोरोना हो गया, हॉस्पिटल का बिल आ गया पांच लाख रुपए। चलिए नेक्स्ट देखिए, अब सेकंड पार्ट है बेटा इसका, अब ओरिजिनल पार्ट। आ जाओ मेरे साथ साथ बोर्ड पे मेरे बच्चों। जीरो से इन्फिनिटी रेंज होती है गामा इंटीग्रल की, क्योंकि लॉसेज कैलकुलेट करता है। एक्स की पावर अल्फा माइनस वन होती है, ऐसा मैंने बताया था अभी। अल्फा क्या होता है कि नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स कितने हुए, और ई की पावर माइनस, इस पे खास ध्यान देना है आपको। लैम तो कलर चेंज कर दूं, ये दिख नहीं रहा, येलो कर देता है। माइनस लैम्डा एक्स। बोला सर ये लैम्डा क्या है? बोला सर ये तो समझ में आ गया, आपने अल्फा बता दिया, नंबर ऑफ लॉसेस। बोला सर ये लैम्डा क्या है? ये लैम्डा है rate, rate at which, rate at which losses occur. जैसे कि मान लो रानू गुप्ता ने कार चलानी सीख ली, अब मुझे रानू गुप्ता का लॉस कैलकुलेट करना है, कितने रुपए, उसका रिस्क क्या है, जब भी वो गाड़ी लेके निकलेगी कितना नुकसान कर सकती है। क्या मैं उसकी पास्ट हिस्ट्री देखूंगा कि नहीं देखूंगा बताओ भाई। पिछले साल रानू गुप्ता ने एक भी एक्सीडेंट नहीं किया, उससे पिछले साल भी एक भी एक्सीडेंट, तो रानू गुप्ता से मुझे कम रिस्क है ना, तो उससे मैं प्रीमियम कम चार्ज करूंगा। अरे है कि नहीं? और ऐसे, ऐसे ही मान लो शानवी शर्मा है, वो जब भी गाड़ी बाहर निकालती है ठोक देती है, तो उसका पास्ट रिकॉर्ड खराब है शानवी, ठीक है, तो उससे रिस्क ज्यादा है, तो उससे ज्यादा प्रीमियम लूंगा कि नहीं लूंगा बताओ। तो ये लैम्डा ये बताता है कि रेट एट विच एक्सीडेंट्स या लॉसेज अकर्ड, किस रेट में लॉसेज हो रहे थे पास्ट में। अरे ठीक है बेटा, हम्म। और लैम्डा भी जीरो से बड़ा होता है बेटा। आ जाओ बोर्ड पे, अब बताओ अल्फा माइनस वन से एक नंबर बड़ा, गामा अल्फा, राइट। और इधर देखो माइनस एक्स का कोफिशिएंट क्या है, माइनस एक्स का कोफिशिएंट, ऑनलाइन वालों माइनस एक्स का कोफिशिएंट, यस, लैम्डा की power alpha. This is the answer, ये आपका आंसर आ गया। This is the original form of gamma integral, बिना बाय पार्ट्स किए सारे डायरेक्ट आंसर आ गया। पूरे एक्चुअरीज के इस पेपर में, मतलब एक्चुअरीज का कोई भी पेपर आ जाए, 90% प्रॉब्लम्स गामा इंटीग्रल की होंगी, 90% प्रॉब्लम्स। सिर्फ 10% प्रॉब्लम के लिए हमें थोड़ा बहुत इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। उदाहरण के तौर पे आ जाओ भाई, एग्जाम्पल 1, 0 से इन्फिनिटी एक्स की पावर 5, क्या इसकी शक्ल ऊपर वाले फंक्शन से मिलती है? हम्म, तो बताओ 5 से बड़ा number gamma 6 minus x का कोफिशिएंट तो 2 टू द पावर 6। अरे गल समझ आई? अच्छा चलो फिर से मेरे को हेल्प करो प्लीज। एक्स की पावर क्या है? 1 से बड़ा नंबर ओ, और माइनस एक्स का कोफिशिएंट क्या है?
Five.
Very good, very good. 0 से इन्फिनिटी, फिर से आओ मेरे साथ एक बार और, हाफ से बड़ा number 3/2 माइनस एक्स का कोफिशिएंट, करेक्ट है बेटा। एग्जाम्पल 4, थोड़ा सा मुश्किल भी करूंगा आगे जाके, चिपक के बैठे रहो बस। बताओ आंसर। यहां पर x है लेकिन वो दिख नहीं रहा है। नहीं, गामा 2 नहीं, गामा क्या 1, क्योंकि x की पावर 0 है ना, 0 से बड़ा नंबर 1 और माइनस एक्स का कोफिशिएंट, करेक्ट है बेटा। हम्म, x e की power minus one by four x, बोलो आंसर जल्दी से फटाफट। हाँ, one by four raise to the power 2, correct, बिल्कुल एकदम। 0 से infinity x to the power three by two e की पावर माइनस टू एक्स, दसो जी आंसर। हाँ जी, gamma, yes, gamma five by two upon, वेरी गुड, प्रैक्टिस हो गया ना पैटर्न ये वाला। हम्म, लिखना है लिखो जल्दी से। ऑनलाइन वालों ये सोचो कि ऑफलाइन की क्लास में ही बैठे हो, साथ साथ ही करना है सब कुछ, पता चले रजाई में बैठ के क्लास कर रहे हो। डन, गुड, डन एवरीवन। अब ये गामा क्या है ये बताना है मुझे आपको। आ जाइए बोर्ड पे सब लोग। अगर ये alpha is a positive integer, positive integer या नेचुरल नंबर भी बोल सकते हो, तो जो कि हमारे एक्चुअल वर्क में अल्फा हमेशा नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स है, तो नंबर ऑफ एक्सीडेंट 1 2 3 4 यही होगा ना। अरे बच्चों सुन रहे हो? साक्षी मेरे बेटा, हमारे एक्चुअल वर्क के अंदर ये अल्फा नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स है, या कितने बच्चे मेरी क्लास का इंतजार कर रहे हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, नंबर है ये, और ये इंटीग्रल वैल्यू होगा। लेकिन अल्फा कहीं और भी तो काम आता होगा मैथमेटिक्स वर्ल्ड में, तो वहां पर अल्फा कुछ और नंबर भी हो सकता है इसके अलावा। अरे ठीक है, तो ये मत बोलना किसी लड़ भीड़ मत जाना, सर ने तो बोला था अल्फा इंटीजर ही होता है, बस हमें तो यही मानना है। अरे ऐसा जरूरी नहीं है, हमारे काम में होता है, दूसरे काम में वो डेसिमल में भी आ सकता है। करेक्ट है? हम्म, तो अल्फा, अब बताओ ये गामा अल्फा है, इससे आंसर है इसका अल्फा माइनस वन फैक्टोरियल, ये आंसर हो गया। बताओ गामा सिक्स क्या आंसर होगा?
Gamma five, gamma three, gamma two and gamma one is zero factorial which is one only, right? तो ये हमारे एक्चुअल वर्ल्ड के हिसाब से बात की है मैंने अभी कि alpha is a positive integer, but it is not always necessary. तो अब दोबारा देखो सारे बच्चे, I want you should leave your pen right now. अपना पेन छोड़ के बेटा मेरी इस बात सुनो प्लीज, सिर्फ मेरे साथ पार्टिसिपेट करो। Alpha is any other, any other positive number. Other का मतलब इंटीजर के अलावा बोल रहा हूं ना। हाँ बच्चों, alpha is any other positive मतलब इंटीजर्स के अलावा। अब यहां फॉर्मूला क्या होगा, इधर देखो बोर्ड पे सारे बच्चे, गामा अल्फा, एक नंबर कम करो इस अल्फा में से, क्या आएगा बताओ? वही सेम नंबर गामा के बाहर और गामा के अंदर, ऐसे लिखना होगा आपको। दोबारा से, दोबारा से मेरे साथ इधर, गामा Alpha Plus वन, एक नंबर कम करो,
गामा
यस मेरे बच्चे, alpha plus two, alpha plus one, फिर गामा Alpha Plus वन को फिर से कैसे लिखेंगे बताओ फिर से बेटा? Alpha Plus वन में से एक नंबर कम करोगे फिर से अल्फा गामा अल्फा ऐसे लिखोगे ना। चल रुको एक मिनट रुको, थोड़ी देर के लिए दोबारा से सुनो। तुम्हारे लिए एग्जाम्पल, लेट, हम मैथ्स वाले लेट करते रहते हैं, लेट भूल जाते हैं हमें, वी डोंट नो इंटीजर्स, हमें नहीं पता कि इंटीजर्स क्या होते हैं। अरे थोड़ी देर के लिए भूल सकते हो, आ जाओ फिर, अगर भूल गए तो इधर देखो ब्लू कलर में। तो बताओ गामा फाइव को कैसे लिखोगे इस तरीके से? फैक्टोरियल मत बोलना क्योंकि आप फैक्टोरियल तो पता ही नहीं इंटीजर है वो। Four gamma four, very good. अब फिर गामा फोर को कैसे लिखोगे? वेरी गुड। फिर गामा थ्री को मेरी बच्ची गामा टू, हाँ, और गामा टू को मेरे बेटा गामा वन वन। क्या ये आंसर फोर फैक्टोरियल आ गया? <laughs> अरे इस वाले फॉर्मूले से ही तो बनाए ये। हाँ बच्चों,
तो फिर सर उसका मतलब जरूरत
किसका? अब बेटा मैंने कहा ना कि इट इज नॉट नेसेसरी कि अल्फा हमेशा आपको इंटीजर ही मिले, है ना बेटा? अच्छा चलो आओ इधर दोबारा से मेरे साथ प्रैक्टिस करो, इधर आओ जाओ मेरे बात। गामा थ्री बाय टू, एक नंबर कम करो। अरे यही होगा मेरे बच्चों, और याद कर लो सर ने बोला था कोई प्रूफ मांगे मेरा नाम ले देना कि गामा वन बाय टू को रूट पाई बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा उसको? रूट पाई। तो आंसर क्या हो गया मेरे बच्चे?
One by two
नहीं, रूट पाई मेरी बिटिया, रूट है, देखो इसमें ये ये उठ गया ऊपर, ठीक है बेटा। हाँ, रूट और गामा में फर्क है मेरे बच्चे, देखो ना इसकी शक्ल देखो कैसी है। दोबारा से मेरे बेटा, गामा फाइव बाय टू मेरे बेटा, एक नंबर कम करो, three by two gamma three by two, और फिर गामा थ्री बाय टू कैसे लिखोगे मेरे बेटा फिर से? Gamma one by two, right बेटा? और गामा वन बाय टू क्या होगा मेरी बिटिया? रूट पाई। क्या ये आंसर होगा मेरे बच्चे? हाँ, उतारो पहले,
करना पड़ेगा।
अब वो बताएंगे, सब सिखाएंगे। क्यों व्यर्थ चिंता करते हो पार्थ? <laughs> काफी दिनों बाद ऑफलाइन क्लास में बैठे हो तो मतलब अच्छा लग रहा होगा शायद। <laughs> वरना घर से ऑनलाइन ऑनलाइन करते करते दिमाग खराब हो गया होगा। पर ऑनलाइन वालों तुम्हारा एक्सपीरियंस कैसा चल रहा है क्लास में? हाँ, आगे भी ठीक ही रहेगा बेटा। <laughs> हम लोग अपनी क्लासेस को एंजॉय करते हैं टू द फुलेस्ट। जब आप किसी चीज को एंजॉय करते हैं ना बेटा, वो कभी भी बर्डन नहीं लगती आपको। इट्स योर चॉइस डार्लिंग, आप जो डिसाइड करो मेरी बिटिया। हम तो दोनों देंगे, वीडियो भी देंगे आपको, पर मैं चाहूंगा ऑफलाइन में आओगे तो आप यहाँ पर और डाउट्स वाउट्स बहुत कुछ होता है, मेरे से लाइव इंटरेक्शन हो जाता है आपका, किताब लेके सब बैठते हो तो बहुत सारे फायदे होते हैं जो ऑनलाइन में नहीं होते हैं।
ना अगर
करूंगा बेटा, नहीं नहीं करूंगा, श्योरली करूंगा, थोड़ा सा पैसे का अभाव है। <laughs> मेरे को एक स्टूडियो, मेरा एक स्टूडियो यहां बन गया नॉर्थ में, अगला स्टूडियो मैं पंजाबी बाग ही बनाऊंगा बेटा। मे बी सिर्फ मुझे एक महीने की मोहलत चाहिए सिर्फ आपसे, एक महीने के अंदर अंदर सब हो जाएगा।
अच्छा सर, फिर तब तक वहीं पे आ जाएगा।
हाँ तब तक यहीं पे आ जाए मेरी बिटिया। देखो बनाना ही पड़ेगा मुझे, एक्चुअली हम दो तीन टीचर चार टीचर्स हैं, एक स्टूडियो से काम चलेगा नहीं हमारा। अभी हम मैनेज कर रहे हैं। आपको पता है एजुकेशन कितना बैकसीट ले गया पिछले कुछ सालों में, तो थोड़ा सा चीजें ठीक हो जाएं बेटा। आप आओगे तो मजा आएगा आपको बहुत। बाकी तो चॉइस आपकी है बेटा, हम तो सब देंगे आपको। कभी कभी मन होता है कि नहीं आना है, तबीयत ठीक नहीं है, तो घर से भी कर सकते हो, फैसिलिटी है ना ये तो बेटा एक। लिखा? ओके, वेट करो वन मिनट। ओके चलिए देखिए वापस चलते हैं, थोड़ा सा सभी आंसर्स को फिर से ढूंढते हैं। ठीक है बेटा, तो गामा थ्री बाई टू का आंसर क्या है? वो गामा थ्री बाई टू का answer one by two root pi, और गामा फाइव बाई टू का answer three by four root pi. हम्म, और gamma half root pi. Very good, आ जाओ मेरे बच्चों, इधर आ जाओ तुम। ओके, गामा सिक्स का आंसर फाइव फैक्टोरियल। अरे बोल भाई। Gamma two one factorial, gamma three by two root pi upon seven की पावर थ्री बाई टू, राइट है बेटा। गामा वन, यस बेटा, गामा टू इज सिक्सटीन आ जाएगा answer. Gamma five by two is three by four upon two to the power five by two. आ रहा है ना समझ में बेटा? हम्म, है ना?
सर जैसे आप समझा रहे हो तो
हम्म हम्म।
आपकी स्क्रीन विजिबल नहीं होती।
तो आ, आप ना पिन करो वो, हाँ
सर इसलिए
नहीं बेटा, आप क्लास को यहाँ पर ना पिन कर दो अभी, तब होगा ऐसा, सही हो जाएगा आपका। कोई बच्चा बताना क्या करना है बेटा, इनको बता दो कोई बच्चा, ऑनलाइन वालों। देखो बेटा स्क्रीन के पास ऑप्शन होगा एक,
थ्री डॉट्स वाला उसके
थ्री डॉट्स होंगे, उनमें जाओ, पिन करने का ऑप्शन होगा आपके पास। कुछ भी है बोलो, हाँ बस बोलने से सॉल्यूशन मिल जाएगा। अच्छा फर्स्ट टाइम जूम डाउनलोड किया है, कोई बात नहीं।
नहीं आ रहा किसी ने बोला तो सिर्फ उन्हीं की स्क्रीन दिख रही थी मुझे ब्लैक बोर्ड।
<laughs> अच्छा तो क्लास के बाद सिखा देंगे, अभी तो बोर्ड दिख रहा है ना अभी तो आपको। अच्छा अच्छा चलो देखो, आओ बोर्ड पे सब बच्चे, और शॉर्टकट और फास्ट, ये तो फास्ट नहीं था, वो उससे भी ज्यादा फास्ट करने की कोशिश करेंगे। बोर्ड पे दोबारा से, कभी भी जीरो से इन्फिनिटी में आपको e की power minus lambda x d x मिल जाए तो आप सीधा आंसर वन अपॉन लैम्डा लिख देंगे। आप सीधा आंसर क्या लिख देंगे? वन अपॉन लैम्डा लिख देंगे। कोई इंटीग्रेशन के टेंटर में पढ़ने की जरूरत नहीं है। आंसर वैसे गामा लगाओगे तब भी यही आएगा। अरे बताओ ऑनलाइन वालों, चलो एग्जाम्पल देखो, जीरो से इन्फिनिटी में e की power minus five x d x, क्या आंसर लिखूं मेरे बेटा? यस, जीरो से इन्फिनिटी e की power minus x d x, answer बताओ। यस, e की power minus one by four x d x, answer बताओ। अरे क्लियर है? हाँ दोबारा, फास्ट तो नहीं करा, ठीक समझ में आ गया? दोबारा, अगर ऐसा एक्सप्रेशन आ जाए मेरे बेटा, x e की power minus x d x और यहां लैम्डा हो तो सीधा answer one upon lambda square कर देना।
वन अपॉन क्या कर देना? हाँ जी, जैसे उदाहरण के तौर पे x ई की power minus four x d x, answer बता मेरे बेटा, तो वन बाय सिक्सटीन लिख दो बेटा। मुझे सिर्फ आपका समय बचाना है इंटीग्रेशन का। बोलो आंसर मेरे बेटा,
वन वन
बोलो आंसर। यस, आप गामा से करोगे तो भी यही आएगा, बस क्योंकि ये वाले एक्सप्रेशंस ना बहुत ज्यादा बार आते हैं हमारी कैलकुलेशन में, तो मैं चाहता नहीं कि आप इनके लिए समय खराब करें अपना। चलें आगे, रुको बेटा, हमारी ऐप है बेटा, उस ऐप पे ना आपको ज्वाइन कराएँगे तो उस ऐप पे सारे वीडियोस और सारी पीपीटी हर क्लास की ऑर्डर में आते जाएगी आपके पास। आपको कभी भी पीछे आके कोई वीडियो देखने हैं, जब तक आपका कोर्स चलेगा तब तक सारी वीडियोस हमेशा अवेलेबल रहेंगी आपके पास। ऑफ सबको मिलेगा बेटा, ये तो ऑनलाइन को भी ऑफलाइन सब सेम मिले, सब बराबर हैं। और ऐसा नहीं कि आपको किसी और क्लास की वीडियो मिलेगी, आप ही की क्लास की मिलेगी। हर क्लास की वीडियो चाहे तीन बार और टॉपिक तीनों बार अलग अलग, कोई डाउट्स कुछ और होते हैं, किसी के कुछ और होते हैं, ऐसा होता है। लो जी लाइट गई, ये इन्वर्टर चल रहा है अभी। नहीं बेटा रुक जा, बहुत पैसे का क्राइसिस है अभी। हाँ हाँ श्योर, हंड्रेड विद इन, मैं कहता हूँ सत्य नहीं कहते मेरा स्टार्ट हो जाएगा I think in the month of June.
पंजाई बाग, हाँ नहीं बैचेस बहुत सारे होंगे ना बेटा। हाँ जी बेटा, बैठ गई मैम। ये देखो, ये तो विडम्बना है, इसका तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। हम्म, बच्चों से बात कर लो, मैसेज डालो या कुछ भी बोल दो। हाँ रिकॉर्डिंग तो सेव होगी अब तो।